आज जैसे ही मम्मी मायके से लौटी, पापा और मम्मी की फिर से बहस हो गई। मुझे और दादी को देखकर ये सब बहुत मज़ा आ रहा था, क्योंकि पापा और मम्मी की ये जो बहस होती है ना, वो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होती है। दरअसल हुआ ये कि मम्मी को पापा ने बोला, तुम मेरे लिए ना दही का हलवा बना दो। अब मम्मी बोलने लग गई कि भाई कोई दही का भी हलवा होता है क्या? तो पापा बोले कि हाँ क्यों नहीं होता, मेरी माँ से पूछ लो, मेरी माँ तो अक्सर दही का हलवा बनाती है और वो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार भी होता है। तो मेरी मम्मी दादी से बोलने लग गई कि अरे मम्मी आप ही बता दीजिए कि ये दही का हलवा कैसे बनता है। तो दादी ने भी बोल दिया कि अरे पता नहीं, मुझे तो याद नहीं है कैसे बनता है। फिर मैंने मेरी दादी को मस्का लगाया कि अरे दादी माँ बता ही दीजिए, जब पापा का खाने का इतना मन है, इसी बहाने हम भी थोड़ा खा लेंगे। तो दादी बोली कि चलो ठीक है बता ही देती हूँ। दादी ने बोला कि एक रुमाल लेनी है, वो भी साफ़ सुथरी अच्छे से, और उसमें जो है दही को कुछ इस तरीके से डाल देना है, यानी कि आधे कटोरी के लगभग दही को डाल देना है। अब रुमाल को जो है कुछ इस तरीके से अच्छे से फोल्ड कर लेना है, यानी कि दही को जो है अच्छे से हमें टाइट रखना है और इस तरीके से फोल्ड करते रहना है। और ये जो दही का एक्स्ट्रा पानी है उसको हमें पूरे तरीके से निकाल देना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये दही का सारा पानी जो है वो निकल जाएगा और ये जो दही है वो एकदम टाइट हो जाएगा और बिल्कुल भी पानी नहीं रहेगा, एक क्रीम की तरह ये जो दही है वो बनकर तैयार हो जाएगा। यहाँ पर पापा बहुत खुश हो रहे थे कि चलो आज तो उन्हें दही का हलवा खाना पड़ेगा, वो भी मज़े से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे ही हमने इस रूमाल को खोला, ये जो दही है वो कुछ इस तरीके से हो गया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। अब इसको जो है एक कटोरी में निकाल लेंगे। दादी ने भी बोल दिया कि मैं तुम्हें सिर्फ इस बार ही बता रही हूँ, मैं बार बार नहीं बताऊँगी। तो मम्मी ने बोला कि कोई नहीं, मैं सीख जाऊँगी, बस आप मुझे एक बार ही बता दीजिए। यहाँ पर हमने इस दही को जो है कटोरी में निकाल लिया है। अब इसमें जो है कुछ दो चार चीज़ें ऐड करेंगे, तो चलिए वो भी ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर अगर आपके पास में केसर है तो केसर का ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि केसर से जो है ये हलवा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। ये देखिए, और इसी के साथ में इसको जो है हम अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे ही आप इसको अच्छे से मिक्स होने के लिए थोड़ी देर रखोगे तो इसका जो कलर है वो पूरे तरीके से चेंज होना शुरू हो जाएगा। अब इसको जो है थोड़ी देर हम ढककर रखेंगे और दूसरी तरफ चलते हैं, जहां हमें एक मिक्सी जार लेना है, उसमें थोड़े से बादाम डालने हैं, साथ ही साथ थोड़े से काजू डालने हैं। और इसी के साथ में ये जो सफ़ेद तिल होते हैं ना, वो आप ज़रूर डालिएगा, वो इस हलवे में चार चांद लगा देगा। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लेना है और इसका जो है एक महीन सा पाउडर कुछ इस तरीके से हमें बना लेना है। ये देखिए, और इसको एक बाउल में निकाल देंगे और फिर से एक मिक्सी जार लेंगे और इसमें जो है इस बार हम मखानों को जो है ग्राइंड करेंगे। और मखानों को बहुत ही ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है, थोड़ा दरदरा ही रखना है। अब चलते हैं कढ़ाई की तरफ, जहां कढ़ाई में हम थोड़ा सा लगभग दो तीन चम्मच के करीब देसी घी का इस्तेमाल करेंगे। और इधर हमारे मखाने भी तैयार हो गए हैं। और अब हम लगभग दो तीन चम्मच के करीब यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे बेसन। ये देखिए, और इस बेसन को जो है हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और साथ ही साथ आपको एक बात और बता दूं कि अगर आप इसे अपने व्रत के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पर बेसन को स्किप भी कर सकते हैं। अगर आप नॉर्मली बना रहे हैं तो यहाँ पर बेसन का ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। वैसे इसको व्रत में बहुत ही आसानी से खा सकते हैं, क्योंकि इसमें अगर हम बेसन नहीं डालेंगे तो ये व्रत के लिए इस्तेमाल हो जाएगा। जैसे ही हल्का बेसन भुन भुन जाए वैसे ही हम यहाँ पर इसमें जो ड्राई फ्रूट्स हमने ग्राइंड करे थे वो हम इसमें डाल देंगे और फिर से हम इसको हल्का सा भून लेंगे। और ये देखिए कुछ इस तरीके से बेसन का जो कलर है वो धीरे-धीरे करके चेंज होना शुरू हो गया है। यहाँ पर बेसन भुन रहा है तब तक आप हमें कमेंट करके बता दीजिए कि आप ये हमारा प्यारा सा वीडियो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं, ताकि हम आपका thanks कर सके। पिछला thanks जाता है गोपाल जी को कश्मीर से और लुधियाना से जाता है समेश्ता जी को। तो आप भी प्यारे प्यारे से कमेंट कर दीजिए ताकि आपका नाम हम अपने अगले वीडियो में ले सके। जैसे ही भुन बेसन भुन जाए तब यहाँ पर हम ऐड करेंगे मखाने। ये देखिए मखाने थोड़े से मोटे-मोटे ही रखना है, ज़्यादा एकदम बारीकी से नहीं पीसना है, क्योंकि ये जो मोटे-मोटे मखाने हैं जो खाएंगे और मुंह में आएगा तो बहुत ही अच्छा टेस्ट इसका आएगा। और ये देखिए कुछ इस तरीके से ये जो मिश्रण है बेसन का, मखाने का, बादाम का, वो कुछ इस तरीके से ड्राई हो गया है। अब इसको जो है एक प्लेट में निकाल देंगे और कढ़ाई में फिर से थोड़ा सा जो घी है, लगभग एक चम्मच के करीब घी का यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे और इसको थोड़ा सा गर्म होने के लिए रखेंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा तब यहाँ पर हम ऐड करेंगे दही और केसर को जो हमने यहाँ पर रखा था थोड़ी देर रेस्ट के लिए, उसको रखेंगे और कुछ इस तरीके से इसमें डाल देंगे। और ये देखिए केसर की वजह से ये जो दही है वो थोड़ा येलोइश हो गया है और इसमें काफ़ी अच्छी खुशबू भी आ रही है। बस यहाँ पर स्पैचुला की मदद से हम इसको लगातार चलाएंगे ताकि ये जो हमारा हलवा है वो बिल्कुल परफेक्ट बने। देखते ही देखते आप देखोगे कि इसका जो कलर है वो पूरे तरीके से चेंज हो गया है, पूरा येलो नज़र आ रहा है। और यहाँ पर हमने जो डाले थे केसर, उसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। इसको हम थोड़ा सा अच्छे से पका लेंगे और इसी के साथ में स्वाद अनुसार हम यहाँ पर चीनी का इस्तेमाल करेंगे। इस चीनी को जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दूसरी तरफ मेरी दादी पापा को बोल रही है कि हलवा तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, लेकिन जब मैं बनाती थी ना वो वाली बात तो नहीं है। लेकिन पापा बोलने लग गए कि मम्मी अच्छा तो लग रहा है, इसी तरीके से ही तो आप बनाती थी ना, तो मुझे तो लग रहा है कि ये बहुत ही टेस्टी बनेगा क्योंकि खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। मैंने भी बोल दिया हाँ दादी खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है, आज तो कुछ बहुत ही टेस्टी सा कुछ बहुत ही बढ़िया सा मिलेगा। तो दादी बोली कि अरे बढ़िया सा क्या है, मैं तो तुम लोगों को अक्सर खिलाती थी बहुत पहले। तो मैंने कहा हाँ दादी माँ, लेकिन अब तो आप नहीं बनाती। तो यहाँ पर देखते ही देखते दही को हमने अच्छे से चीनी के साथ में मिक्स कर लिया है। इसी के साथ में ये जो बेसन और ड्राई फ्रूट्स को हमने इसमें डाल दिया है और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसकी खुशबू जो है वो पड़ोसी के घर तक चली गई है। सच बता रही हूँ, इतनी ज़्यादा अच्छी खुशबू आ रही है और मन कर रहा है कि इसको अभी ही खा लूँ, लेकिन मम्मी बोल रही है कि इसको हमें थोड़ी देर और इंतज़ार करना है, उसके बाद में ही हम इसको खाएंगे। यहाँ पर गैस की फ्लेम को आपको बिल्कुल कम रखना है। और ये देखिए फाइनली ये हमारा जो दही का हलवा है, जो कि राजस्थान की बहुत ही फ़ेमस डिश है, वो बनकर तैयार हो गई है। और इस तरीके से अगर आप अपने घर पर दही का ये जो हलवा है वो बनाकर तैयार करोगे तो यकीन मानिए नॉर्मल हलवा भी आपको फीका लगने लगेगा। ये देखिए कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। एक बार मेरे कहने पर इस तरीके से अपने घर पर ये हलवा बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको और आपके परिवार को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो आपकी आज की आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स। मैं चलती हूँ, अपना और अपने परिवार का ध्यान रखना और साथ ही साथ ये ज़रूर कमेंट करके बताना कि आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। Bye bye.